सबसे पहले तो दिल से thank you कि नोट प्रिंटिंग स्ट्रेटजी ने आग लगा रखी है, धूम मचा रखी है, सब लोग पैसा कमा रहे हैं। और मेरी यही कोशिश थी कि जो ये फ्री स्ट्रेटजी मैंने आप सबको दी है और साथ में इंस्टाग्राम पे जो मैं आप लोगों के चार्ट के द्वारा हेल्प कर रहा हूँ उससे आप सब पैसा कमाए और मेरी मेहनत सफल होते हुए दिख रही है। लेकिन वहाँ पर मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि इसको और सफल आप ही बना सकते हैं जब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। लेकिन अगर आपने वो फ्री स्ट्रेटजी नहीं ली है तो nine seven zero eight zero nine four three two one पर मैसेज करके फ्री स्ट्रेटजी भी ले लें और अपने डाउट्स उस स्ट्रेटजी से रिलेटेड हमें इंस्टाग्राम पर ज़रूर दें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाइएगा। और उसके साथ एक बिग गुड न्यूज़, 25 अप्रैल से शुरू हो रही है zero to hero master class. और सबसे प्यारी बात, घर से पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। जिन जिन लोगों ने इस फ्री स्ट्रेटजी से पैसा कमाया है उस पैसे से आप क्लास ज्वाइन करें, जिससे कि एक कंप्लीट जर्नी जो मैंने आपको दिखाने की कोशिश की कि एक छोटी सी स्ट्रेटजी देने के बाद आपको कितना डाउट होता है इंस्टाग्राम पे, आप कितनी सवाल करते हो, उसके बाद भी लाइव मार्केट में आके मैंने कई बार लाइव चार्ट पे आपको दिखाया है कि कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है। तो यानी आपको एक रियल कंप्लीट हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। बिल्कुल उसी तरीके से हम zero to hero master class में बेसिक से एडवांस सिखाएंगे, आपके सारे सीखे हुए डाउट को दूर करेंगे मेंटर के द्वारा, रिवीजन क्लास देंगे और किस तरीके से वो ट्रेड हो रहा है उसकी पूरी पिक्चर दिखाएंगे, जिससे आप एक रियल ट्रेडर बन सको। क्योंकि मार्केट में मोस्टली लोग बिगनर हैं जिन्हें मार्केट में stock market का एस तक मालूम नहीं है और वहाँ पर इन्हीं सब के कारण 10 में 9 लोग लॉस में हैं। तो वहाँ पर हम बिल्कुल यूनिक कोशिश करते हैं stock market की क्लास स्कूल की तरह, जहां पर हम बच्चों की तरह सिखाते हैं और आपके सारे डाउट को दूर करते हैं, जिससे आप मजबूती से एक रियल ट्रेडर बनते हो और पैसा कमा पाते हो। तो स्वागत है आपका nine seven zero eight zero nine four three two one पे कॉल कीजिए, टीम से बात कीजिए कि आखिर ये ऐसा क्या है जो आपकी लाइफ बदल सकता है, ऐसा क्या है जो आपको पैसे कमाने में हेल्प कर सकता है, ऐसा क्या है जो आपकी लॉस रिकवरी में हेल्प कर सकता है। क्योंकि आप सब अपने मेहनत के पैसे को गंवा चुके हो, तभी तो 46 लाख डीमेट अकाउंट 2022 में बंद हुए। आपका दिल माने ना माने, बट आप बेहतर से जानते हो कि आप में से हर दूसरा इंसान stock market में लॉस करके बैठा है। रीज़न क्या है? टिप्स के पीछे जा रहे हो, कभी इसकी टिप्स, कभी उसकी टिप्स, कभी उसकी टिप्स। टिप्स होटल में मिलती है, टिप्स से मुनाफा नहीं होता है, टिप्स से सिर्फ नुकसान होता है। तभी तो 10 में लोग 9 लोग लॉस में हैं। तो प्लीज़ इस बात को समझें और अपने मेहनत के पैसे को सही जगह लगाएं और सीख कर कमाएं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, अगर टाटा ग्रुप के सारे शेयर में इन्वेस्ट करना हो और एक एक शेयर ले तो कम से कम 16 से 17 हज़ार लग जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका बता दूं जहां पर सिर्फ 2000 रुपये से टाटा ग्रुप के सारे शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हो, तो कैसा रहेगा? क्योंकि अगर देखा जाए तो रिटेल भाई सारा शेयर तो नहीं खरीद सकते और एक एक शेयर खरीद लेंगे तो भी क्या होने वाला है। तो वहीं पर हम आपको आज एक यूनिक चीज़ बताने वाले हैं और एक ऐसी एनालिसिस, बिग आई ओपनर कि मज़ा आ जाएगा। Stock market हिडन जेम से भरा हुआ है बट आपको पता होना चाहिए कि जेम्स खोजना कैसे, और ये स्टेटमेंट मेरा नहीं है, वर्ल्ड के फिफ्थ सबसे अमीर इंसान वॉरेन बफेट सर का है और मैं इस स्टेटमेंट को दिल से मानता हूँ। टोटल 6,819 कंपनियां लिस्टेड हैं एनएसई और बीएसई में, और इन्हीं कंपनी में से कुछ कंपनी होती है जो 20 साल बाद बनती है, Titan, HDFC, Reliance, Asian Paint जैसी मल्टीबैगर, करेक्ट है। और ऐसा ही एक हिडन जेम के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये हिडन जेम जिस कॉर्पोरेट ग्रुप का है वो कॉर्पोरेट ग्रुप हम सबका फेवरेट है। तो क्या आप गेस कर पा रहे हैं कि मैं किस ग्रुप की बात कर रहा हूं? तो कमेंट में बताइएगा। मैं बात कर रहा हूं टाटा ग्रुप के कंपनी की, जहां पर हम बात करने वाले हैं tata investment corporation की। जी हाँ, यही है वो हिडन जेम। तो tata investment corporation करती क्या है, क्यों कह रहा हूं हिडन जेम, कैसा है इसका फंडामेंटल, सब कुछ सीखने वाले हैं। इसके अलावा एक नई एनालिसिस का तरीका भी आपको सिखाने वाला हूं और लास्ट में मिलेगा एक बोनस, जिससे आप टाटा ग्रुप के स्टॉक में अप्रॉक्स 87% डिस्काउंट पर बाय कर सकोगे। और ये स्कैम नहीं है, रियल कैलकुलेशन है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग tata investment corporation के बिजनेस मॉडल को समझते हैं। तो tata investment corporation investment category में registered non banking financial company है। ये नॉर्मल एनबीएफसी जैसा नहीं है। इसका मेन काम है इन्वेस्टमेंट करना, बस यही इसका काम है। बिल्कुल सिंपल, इजी टू अंडरस्टैंड। अब देखते हैं tata investment corporation किन एसेट में अपने इन्वेस्टर का पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। ये अपने शेयर होल्डर के पैसे को लिस्टेड और अनलिस्टेड डेट इंस्ट्रूमेंट और mutual fund में इन्वेस्ट करता है। तो यहाँ तक हम लोग tata investment corporation के बिजनेस को समझ गए हैं आसान से भाषा में। जैसे हम लोग बॉन्ड या mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं, वैसे ही ये कंपनी भी अपने शेयर होल्डर के पैसे को इन्वेस्ट करता है और इन्वेस्ट से जो रिटर्न मिलता है वो इस कंपनी का प्रॉफिट होता है। मार्च 2022 तक कंपनी के पोर्टफोलियो में टोटल 87 शेयर थे, जिसमें 73 लिस्टेड शेयर थे और 14 अनलिस्टेड शेयर थे। tata investment corporation चार तरीके से रेवेन्यू अर्न करता है। फर्स्ट है डिविडेंड, दूसरा है इंटरेस्ट इनकम और तीसरा है शेयर सेल और चौथा है शेयर लेंडिंग। इन सेगमेंट में रेवेन्यू ब्रेकअप अब देखते हैं। तो डिविडेंड से 50.37%, इंटरेस्ट इनकम से 14.87%, शेयर सेलिंग से 34.68% और शेयर लेंडिंग से 0.08% आता है। अब देखते हैं इनका एसेट एलोकेशन, जिसमें हमें पता चलेगा कि tata investment corporation अपना इन्वेस्टमेंट कैसे एलोकेट किया है। कंपनी का टोटल इन्वेस्टमेंट है तीन हज़ार सैंतालीस करोड़ रुपए के पास का। लिस्टेड कंपनियों में 65.83% एलोकेशन है, अनलिस्टेड इक्विटी में 9.57%, बॉन्ड एंड डिबेंचर में 10.49%, डेट इक्विटी mutual fund में 7.49%, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में 2.60%, इनविट रिट्स में 2.89% और वेंचर कैपिटल फंड यानी न्यू बिजनेस में 0.65% का एलोकेशन है। तो आप देख सकते हैं कि इक्विटी में एलोकेशन ज़्यादा है और डेट और सेफ इन्वेस्टमेंट में एलोकेशन कम है। तो अब तक हम लोग tata investment corporation के business, revenue breakup, asset allocation देख चुके हैं। अब देखते हैं कंपनी के फाइनेंशियल, और मैं चाहूँगा कि आप यहाँ अच्छे से ध्यान दें क्योंकि एक नई लर्निंग मिलने वाली है इस कंपनी के फाइनेंशियल से। टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प का पाँच साल का कंपाउंडिंग सेल ग्रोथ है minus one point three six percent और पाँच साल का कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ है minus zero point one zero percent. Year over year quarterly sale growth है minus fifty three percent, year over year quarterly profit growth है minus fifty nine point seven percent. Yearly quarterly दोनों निगेटिव। ध्यान दीजिएगा, मैं बोल रहा हूं और आपके सामने भी है। आगे बताऊंगा क्या सच है, क्या दिख रहा है। उससे पहले कुछ और रेशियो को देखते हैं। तो कंपनी का आर ओ सी है one point three six percent, R O E है वन पॉइंट टू जीरो परसेंट। तो इस बार मैं पाँच साल का इंडस्ट्री का एवरेज आर ओ सी और आर ओ ई से कंपेयर नहीं करूंगा। अब आप सोच रहे हो क्यों, सब बताऊंगा। डेट टू इक्विटी है ज़ीरो, मतलब कंपनी डेट फ्री है। डिविडेंड यील्ड है 2.50%, मतलब अगर आज आप इस कंपनी में दो हज़ार दो सौ पाँच रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको ढाई परसेंट डिविडेंड मिलेगा। तो यहाँ तक हम लोग कंपनी के एनुअल क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखें, दोनों निगेटिव है, रिटर्न रेशियो निगेटिव, मतलब ना के बराबर, करेक्ट है। तो अब फाइनेंशियल डेटा के अनुसार टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प कैसी कंपनी हुई, आप कमेंट में बताएं जो आपको दिखा बाहर से। मुझे तो लग रहा है खराब कंपनी हुई, सब कुछ निगेटिव है। आप वीडियो को पॉज करके कमेंट ज़रूर कीजिए क्योंकि यहीं पर बहुत बिग लर्निंग मिलने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि क्यों मैंने इसको इंडस्ट्री से कंपेयर नहीं किया। देखिए, इसके पीयर में आपको दिखेंगे Bajaj finance, Bajaj Finserv, S B I card, Bajaj holding, Chola investment finance, Shriram finance, Muthoot finance. इन सब में सिर्फ बजाज होल्डिंग अकेला है जो tata investment corporation की तरह काम करता है। बाकी सारी कंपनी लेंडिंग बिजनेस में इन्वॉल्व है। यही वजह है कि हम लोग टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प का इंडस्ट्री से कंपेयर नहीं कर सकते। फाइनेंस कैटेगरी में आता है, इसलिए पीयर में ये सब कंपनी दिखता है, मगर हमने डिटेल में देखना पड़ता है कि आखिर सच में कॉम्पिटिटर है या नहीं है। बजाज होल्डिंग और टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प, इन दोनों का बिजनेस मॉडल एक जैसा है, मगर डिफरेंस ये है कि टाटा ग्रुप का इन्वेस्टमेंट मल्टीपल स्टॉक्स में है और बजाज होल्डिंग का 54% इन्वेस्टमेंट बजाज ग्रुप की कंपनी में, इसीलिए हम इन दोनों का भी कंपेयर नहीं कर सकते। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि मैंने इंडस्ट्री से टाटा इन्वेस्टमेंट को कंपेयर क्यों नहीं किया। अब देखते हैं कंपनी के फाइनेंशियल का रियल फेस, जो हमें एक डिटेल एनालिसिस से समझना होता है।
तो अब तक आप समझ चुके हैं कि टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प अपने इन्वेस्टर का पैसा कंपनियों में इन्वेस्ट करता है और यहीं पे इनके फाइनेंशियल का राज छुपा है। देखिए, हर किसी का अपना इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी है, जैसे वॉरेन बफेट सर का है बाय एंड होल्ड फॉर, ठीक इसी तरीके से टाटा इन्वेस्टमेंट का अपना इन्वेस्टमेंट का तरीका है। Tata investment value create strategy पे काम करता है। वैल्यू क्रिएट का मतलब है एक तरीका जिसमें कंपनी ऐसा उम्मीद करती है, विलेट करती है कि इन्होंने अपना शेयर होल्डर के वेल्थ को कितना परसेंट बढ़ाया है। एग्जाम्पल के लिए अगर इन्वेस्टर ने सौ रुपया इन्वेस्ट किया था तो कितना परसेंट इनका वेल्थ बढ़ा है, यही इवेल्युएट करती है कंपनी और उसमें इन्वेस्ट के प्लान में जाती है। इस स्ट्रेटजी में टाटा इन्वेस्टमेंट 15 ईयर का टाइम फ्रेम कंसीडर करता है, मतलब 15 साल में कितना परसेंट कंपाउंडिंग ग्रोथ हुआ है इस स्ट्रेटजी से। तो ये क्लियर है कि Tata investment long term investment strategy पे विश्वास करता है। और मैं हमेशा यही कहता हूं कि शेयर मार्केट में लॉन्ग टर्म का विजन रखिए। टाटा इन्वेस्टमेंट ने 2007 से 2022 तक अपने इन्वेस्टमेंट जो इन्वेस्टर हैं उनको 16.44% का कंपाउंडिंग रिटर्न दिया, मतलब अपने इन्वेस्टर के पैसे को 16.44% CAGR से ग्रो किया। एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आप 500 रुपये इन्वेस्ट करते 15 साल में तो आपका इन्वेस्टमेंट होता 90,000 और रिटर्न मिलता 3,01,413। तो टोटल कितना हुआ 3,91,413। तो मतलब भाई रिटर्न में कमी नहीं किया है टाटा इन्वेस्टमेंट ने। इसके अलावा ढाई परसेंट का डिविडेंड देता है, ये अलग बेनिफिट है। तो अब देखना ये है कि क्या यही रिटर्न कंपनी के शेयर प्राइस में दिख रहा है। तो जनवरी 2007 में शेयर का लो था तीन सौ सतहत्तर रुपये तीस पैसे, 2022 में हाई बनाया दो हज़ार आठ सौ तिरासी रुपये चालीस पैसे, परसेंटेज वाइज छः सौ चौंसठ पॉइंट इक्कीस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न है। और सी ए जी आर देखें तो शेयर प्राइस 14.50% से ग्रो हुआ है, मतलब हर हालत में टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प ने अपने इन्वेस्टर को रिटर्न दिया है और ये बहुत बड़ी लर्निंग है। अब समरी में आते हैं, टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प का बिजनेस मॉडल बहुत आसान और अच्छा है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस खराब दिखने के बाद भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। इससे आप क्या सीखते हैं?
क्या सीखे मुन्ना?
इससे सीखते यही हैं कि ये ज़रूरी नहीं है कि जो दिख रहा है वो सच है, कई बार होता कुछ और है। कुछ दिन पहले मैंने ब्राइटकॉम ग्रुप की एनालिसिस की थी, उसके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बहुत अच्छे दिख रहे थे, मगर कंपनी ने अपने इन्वेस्टर का पैसा डुबाया और आज टाटा इन्वेस्टमेंट फाइनेंशियल के दिखाए सब कुछ खराब दिख रहा है, मगर रिटर्न अच्छा दिया है। तो इसी को कहा जाता है एनालिसिस, जो बिना सीखे आ नहीं सकती है। एक अलग व्यू, एक अलग तरीका, जिससे ऐसा स्टॉक देखें जहां पर हम मल्टी बैगर रिटर्न निकाल सकें। अब मैं आपको बता दूं कि टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन की ऐसी एनालिसिस आपको कहीं नहीं मिलेगी जो मैंने आपके साथ की है, और यही होता है हिडन जेम जो आपको stock market में खोजना होता है। तो उम्मीद है यहाँ तक समझ गए होंगे। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पर, क्या अभी बाय किया जा सकता है Tata investment? Should we buy Tata investment corporation? तो इसका जवाब हमें कौन देगा? वैल्यूएशन। करंट पी 46, 5 ईयर का एवरेज पी 36, मतलब on an average Tata investment जिस पी पे ट्रेड कर रहा था उससे थोड़ा ऊपर है और ऊपर में ट्रेड करता है, मतलब ओवर प्राइस्ड। पीजी रेशियो इसमें काम नहीं करेगा, इसलिए पीजी रेशियो नहीं देखेंगे। टाटा इन्वेस्टमेंट का बुक वैल्यू जो पर शेयर है वो 3986 है, मतलब अगर आज के डेट में कंपनी बंद हो जाती है तो इसके हर शेयर को एक शेयर के बदले तीन हज़ार नौ सौ छियासी रुपये मिलेगा। और शेयर का करंट प्राइस चल रहा है बाईस सौ पाँच, मतलब बुक वैल्यू के बेसिस पर टाटा इन्वेस्टमेंट अंडर प्राइस दिख रहा है। पी के अनुसार ओवर प्राइस, बुक वैल्यू के अनुसार अंडर प्राइस, कंफ्यूजन हो गया। लेकिन जब हमें ये पता चलता है कि कंपनी 16% के कंपाउंडिंग ग्रोथ देता है 15 साल में, तो फिर हम लोग 15 साल के व्यू को भी तो देखना चाहिए ना, अभी का कैसे देखेंगे बताइए? करेक्ट है। अब टाइम है बोनस का। चलिए बताता हूं कैसे आप टाटा ग्रुप के स्टॉक को 87% डिस्काउंट में बाय कर सकते हो। कैलकुलेशन सिंपल है। टीसीएस का प्राइस इकतीस सौ चार, टाटा मोटर का प्राइस चार सौ छिहत्तर, टाटा स्टील का एक सौ आठ, टाटा पावर का एक सौ छियानवे, टाइटन का पच्चीस सौ अस्सी के पास, इंडियन होटल तीन सौ पैंतीस, टाटा कंज्यूमर सात सौ तीन, वोल्टास आठ सौ सड़सठ, ट्रेंट तेरह सौ तिरानवे और टाटा इलेक्सी बासठ सौ इक्यावन। इन सभी में अगर इन्वेस्ट करें तो सोलह हज़ार के आसपास होगा अगर एक एक शेयर करेंगे। मगर टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प के थ्रू आप इन सभी में सिर्फ दो हज़ार रुपये में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प की जो करंट प्राइस है वो बाईस सौ पाँच के पास, यानी टाटा के शेयर आपको कितने में मिले? सतासी परसेंट डिस्काउंट में। तो ये था टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्प की डिटेल एनालिसिस, जहां पर आप अलग-अलग लेने की जगह टाटा इन्वेस्टमेंट में भी अगर वो पंद्रह साल का विजन, ये कंपनी किस तरीके से स्लो प्रोसेस वाली है, अगर उनमें आप विश्वास करते हो तो आप यहाँ पर इन्वेस्ट के बारे में सोच सकते हो। तो उम्मीद करूँगा एनालिसिस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और प्यार दीजिएगा। Thank you so much.